दीप दिलबर द्वारा संपादित पुस्तक उर्दू कहाणी दे तिन पंजाबी थाम। सादत हसन मत मिन्टो दी कहाणी है बस्टैंट। ओ बस्टैंट दे लागे खलोती ए रूट वाली बस्ता इंतजार कर रही सी। उदे लागे कई मर्द खड़े सन उनाच्व एककोन वुरी तरां कूर रही सी। उन्वेंच मैसू स्वया जमे कूरुन वला आदमी वर्मे नाल उदे दिल दिमाग्ट छेक कर रहा हुए। उदे उमर कुई वी यां बाईयां वर्यांधी होये की पर इस पक्की उमर दे बाब जूद वी ओ बड़ी कब्रा आ रही सी। सर्दियां दे देंसान परोधियां पुड़ पुड़ियां ते मुड़का आ रहा सी जो ने कई वार पूंजया। उदे समच नी सी आउंदा क्यों की करे। बास्टान तो चली जावे। ते कोई टांगा कार लवे। जा वापस अपनी सेली को ली चली जावे। उदे इक सेली नमी नमी बनी सी। एक पार्टी चो मिलियां सानते दोमें इक दुजेवल किचियां गैं सान। ये पहला ही समासी के उधे बुलावे ते अपनी से लिदे कार गई सी। नौकर के ओन जो बिमार सी इसली ओव एकली अपनी से लिदे जिद करंते उधे कार चली गई। दो कंटे आप उच गप्पा मार दिया नहीं, ये समा बड़े स्वादना लंग गया। उधे लिदे जिद आना शाहदा सी जान लगया, उनौकर लगी सलमा, उन तरह वया होई जाना चाहिद है। सलमा शर्मा अगी, क्यों जी अंगलन कर दिये शाहदा, मैं वया नहीं करवो नौकर सारी उमर कौरी रहेंगी। कौरी रहेंच की हर्ज है, शाहदा हसी। मैं भी इस तरह केंदी उन दीसा, पर जो दो वया हो गया तो दुनिया दी सारी मजे मैंनों प्रापत हो गई। इही ता उमर है, जो दो बंदा वया दे सारी स्वादाना अनंद मान सकते। मेरे आखे लाग बस एक दो मेन अंदर वाटी बन जा, तेरी हथानू मैं दी मैं लावाँगी। चट पर है इस छेड़ खानी न। शादा ने सलमा दी गल ते होली जी चपेड लाई। ये कोई छेड़ खानी है। जे छेड़ खानी है ता सारी दुनिया छेड़ खानी है। मर्द ते औरत दा रिष्टा भी फजूल है। मेरी समझ नहीं आउंदा के तू एस तुरों बढ़े रिष्टे तो क्यों मुन करे। विखांगी तू मर्द बेना क्यों जिन्दा रह सकती है। खुदा दी कसम पागल हो जाएंगी पागल। सालमा ने इंज महींशूस कीता कि तू मैं दील तवा गया। शाह था । मैंनो तंग ना करो, मैं शाधी नहीं करवानी। मैंनो मर्द न तो नफ्रत है। क्यों?" बस है। उन मैं तेनू की कहा, मर्द तो मैंनू भी नफरत सी, पर जदो मेरी शादी होई थे मेरे पती ने मेरे नल प्यार कीता था, मैंनू पहली वर बता लगा, कि मर्द और अरत ले किना जरूरी है, हो वे मैंनू अधी लोडनी, शाह दाह सी, सलमा एक दिन जरूर तो मेरी गल मान ज जाएंगी के मर्द औरत ले जरूरी है, मर्द बिना औरत ऐसी गड़ी है, जिदे पई ना हूँ, मेरे वियान वी कवरा हुए है, इसी कवरे जना सुआद आरामते खुशियां मेरे पती ने मैंनू देती है, मैं दस नहीं सकती, खुदा दी कसमो फुरिश्टा है, फुरिश लाया कि उदी अकल ने साथ नहीं देता, मर्द दी लोड़ी की है, कि ओरत मर्द बगएर जन्दा नहीं रह सकती, जिमें शाहदा ने उन्हों दस्या सी, कि उदा कारवड़ा बड़ा प्यार करन वाड़ा ते नेक बख्त है, पर इस गल्त वे साबत ता नहीं उन्दा कि सल्मा सोनी सी, उबरे उबरे जोबन परे परे हाथ, पैर, चोड़ा मथा, लम्मे काड़े वाल तिखा ना को पर काड़ा तेल, ते जोदो अपनी सेली तो इजाज़त ला के गुसल खाने गई ता उन्हें अपने आपने आपनों बड़े गौर्णल वेक्या, ते उन्हों ब खेत चो गुनवड़ी गल सी, जो कोई उन्हों खाएगा नहीं ता उन्हों गल सड़ जाएगी, उबड़ी देर तक गुसल खाने दे बड़े शीशी अगे खलोती, सोच दी रही है, उदे दिमाग चोदी सेली दियां सारी हैं, गल्लां गूंज रही हैं, मर्द दौरत ली बड़ा जरूरी है, उदा खावंद उन्हों बड़ा प्यार कर दा है, वो फिरिश्ट है, सल्मा नो एक स्केंट ले इंज लगा, जैमें उदी सल्वार थे दुपटा, फिरिश्टे दे पार बन गई हैं, वो कबरा आ गई थे, छे तीवे ली होके, गुसल खाने चो बार आ सल्मा नो ओ भी पेस बदल के आए, फ्रिश्टे जा पियां, जदो दी से ली कोठी ना लगवें बाग विच ला गई ता, उन्हें उत्ते कुछ तितलियां वेखियां, जिडियां उन्हों फ्रिश्टे वखाई देते हैं, पर उस कई वार सोचा है, कि इस तरहां दे रंगी इन्हें छोटे-छोटे फ्रिश्टे के में हो सकते हैं, पर उन्हों काफी देर तीक फ्रिश्टे ही फ्रिश्टे वखाई दे रहें, तीडे उस लगए होंदे, उन्हों प्यार कर दे, उदा मूं चुम दे, उदे सीन्ने ते हाथ फेर दे, जिस नाल उन्हों बड़ा आराम पर उना फ्रिष्टेयां दे हाथ बड़ी तेजी नल परांग कर देंदी तो उना नू केंदी जाओ चले जाओ तो अड़ा करता असमान उते है इत्थी की करना है उना फ्रिष्टेयां नू केंदी असी फ्रिष्टे नहीं हजरत आदम दी उलादा उही बजर्ग जो स्वर्ग चो कड़े गाई सन पर असी तेनू फेर सुर्गांच पुचा देन दा इकरार कर दे है चलो साथे नल उते दुद्धियां नारा वगदियां हमते शैदियां मी सल्मा नू लगा जमें उधियां छातियां चो दुद्धे निके निके कत्रे निकलने शुरू हो गए हैं ते उधे भुल मिठास्ट लिप्टे हुए हैं शाह दा बार बार उधे कोल अपने कारवड़े दियुस्तत कर दी असल चो दा मुद्धा ही सी को अपने दियुर नालो दा रिष्टा पका कर दे वे पर कारचे पहली मुलाकात सी इसलिए उखुल के पूरी गल ना कर सकी पर उन्हें शाहरें शाहरें चेंग दासवी दिता को दा कारवड़ा जो बड़ा शरीफ है मोभबत करनवाड़ा है सेल्मा ने शाहरा ना समझग जब बड़ी पूली सी उन्हें सिर्फ एन नहीं किया कि अजकल दे जमाने शरीफ आजमें दा मिलना बड़ा मुश्किल है तू खुश किसमत है कि तन्हों ऐसा खांदान मिल गया जिदा हर बंदा नेक ते शरीफ है अफसोस है कि इस वज़े मेरा पती कारनी नी था मैं तन्हो जरूर मिलांधी। फिर कदी सी की काम कर दे हनू उन्हा नु काम करनदी के लोड़ा लखां। जैदाद है, मकाना थे दुकाना दा कराई हर मेने दोजार दे लगे चागे आजांद है इस तो बिना अल्ला दे फजलनाल जमीन आहानों दी आमदन वक्री है अनाज दी कोई कमी नी मना मुई कन कर पई रहन दी है चोड़ भी कर दी, हर किसम दी सबजी भी हर वेले मिल दी रहन दी है अल्ला दा बड़ाई करम है उनना दा छोटा प्राजड आजका लंदन में अच्छा है खेती बड़ी बड़ी पता नहीं की उच्ची विद्या प्रापत कर रहे है एक मीने थी कि वापसा रहे है हो अपने बड़ी प्रादे मुकाबले चो बड़ा खुब सूरत है तो वेखेंगे उननों था सल्मा ने कबराट जी कहते था हाँ हाँ जदो आउन गे था उनना नल मिलन दा सुबाग प्रापत हो जाएगा बड़ा श्रीफ मुंड है बिलकुल अपने प्रावर गार शाहदा देंगे जी यहां जरूर होएगा आखर श्रीफ खान दानल से बंद रख़द है बस होनी वाल है तो मैंनों अपनी एक तस्वीर दे दे की करेंगी शैद लाके चटांगी यह कह के शाहदा ने सलमा दा मूंचों मले आते फिर अपने पती दियां तरी फग करनी है शुरू कर देती है सलमा तांग आ गई उन्हें थोड़े चिर पिच्छों कोई बहाना करके चुटी लेई थे बस टेंट दे पहुंच गई जिते उन्हें ए रूट दी बस फड़नी से जदो थे पुझी था एक मर्द ने उन्हों लुच्चियां अक्खानल को उरना शुरू कर देता वो बड़ी परेशान हो गई स्यालां दे देन सांते उस कई वर मत्थे तो मुड़के दिया मूनदा बुझी है स्टैन दे एक बस आई तो बिना नंबर वेखें कुझ मुसाफरान दे उत्तरन पिच्छों चाट बस चड़गी वो आदमी वी उसे बस्ट चड़गया वो दी परेशानी होरवद गी सबाब ऐसा बने हैं के बस ते इंजन्च कुछ खरब भी पैदा होगी जिस कारण बस रोक गई सारे मुसाफरान वी उत्तर लिक्या दिता गया के उतर जान कि उन्च काफी देर थी के बस नहीं चल सकती सलमा पार निकली तो मर्द भी जड़ा उन्हों बुरी तरह को उर रहा सी उदे नाली उतर आया सड़क ते एक कार जा रही सी उन्हें उदे ड्राइवर नो वास देती अमामदीन अमामदीन ने मोटर एक दम रोक ले सलमा ने महसूस केता कि मर्द सच मुची आउरत ले जरूरी हुन दे उन्हें अपनी जिंदगी ना वदिया दिन लंगाया पामे उन्हों पहला काफी ना नुकर कर दी रही पर उस मर्द ने उन्हों राजी करी लिया दिन चार कंट या पिछो जदो सलमा ने उस मर्द दा बटूआ कोल के एमी वेख्या ता उदे एक पास से शाहदादी तस्वीर लगी हुई सी उन्हें चक दिया चक दिया पुचे ए ए औरत कौन है उस मर्द ने जवाब देता मेरी बीवी सलमा दे संगो चीक निकल्दी निकल्दी रह गई तो अड़ी बीवी शादादा कार बड़ा हस्या क्यों मर्द निया बीवी निहुंदिया तन्वाद